तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हमारे साथ कमलदीप जी हैं जो ऑस्ट्रेलिया से हैं, आप बासित जी हैं जो अफगानिस्तान से हैं। आप बात करने जा रहे हैं एडवांस Excel. Advanced Excel की हमारी बेसिक सेगमेंट में हम बात करेंगे प्रोटेक्शन मेथड की, कि कैसे एक सीट को, एक सेल को, एक फाइल को हम प्रोटेक्ट करते हैं। और हम आपकी क्लास शुरू कर रहे हैं जस्ट कुछ सेकंड्स में। जो लोग यूट्यूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं डेली 15 से 20 वीडियो अपलोड करता हूं अपने चैनल पे, क्योंकि Excel एंड MIS से रिलेटेड टॉपिक्स होती है। सारी continue course wise continuous video चाहिए तो आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में जाए और वहां से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में आप मेरे साथ ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं कमलदीप आसिफ की तरह, तो आप iptindia.com पे जाके डेमो क्लास का फॉर्म भर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक भी मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं टॉपिक। तो प्रोटेक्शन, हम चाहते हैं एक एरिया को, एक सेल को, एक data को प्रोटेक्ट करना, ताकि मेरे मर्जी के बगैर, मेरे जानकारी के बगैर कोई भी पर्सन इसको एडिट ना कर सके। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, राइट क्लिक करते हैं सीट के ऊपर, या हम फॉर्मेट शीट में जाके प्रोटेक्ट शीट पे जाते हैं, या फिर रिव्यू के अंदर आप यहाँ प्रोटेक्ट शीट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पासवर्ड डालते हैं, पासवर्ड को कंफर्म करते हैं। पासवर्ड को कंफर्म करने से पहले माइक्रोसॉफ्ट यहाँ आपको कुछ बोल रहा है। माइक्रोसॉफ्ट बोल रहा है कि if you lost and forget the password it can not be recovered. आप पासवर्ड डालने के बाद भूल जाते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट बोलता है कि मेरे हिसाब से कोई तरीका नहीं है इस पासवर्ड को रिकवर करने का। इसलिए पासवर्ड डालते समय आप इसका ध्यान रखेंगे कि पासवर्ड ऐसा डालें जो आपकी याद हो। अब यहाँ क्वेश्चन आता है, क्या पासवर्ड तोड़ा नहीं जा सकता? जी हाँ, पासवर्ड को ब्रेक किया जा सकता है। ब्रेक करने के लिए बहुत सारे एड इन्स और बहुत सारे software अवेलेबल है, लेकिन वो उनकी एक लिमिटेशन है। वो छोटे मोटे पासवर्ड को ही ब्रेक कर पाता है, बड़े पासवर्ड को ब्रेक नहीं कर पाएगा। बड़े पासवर्ड के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं कर सकते आप। इसलिए तो जो पासवर्ड हम लोग नहीं लगाते हैं तो हमें बोला जाता है कि भाई बड़ा लेटर मैंने 8 या 10 करेक्टर लिखे, अपर लेटर में लिखे, लोअर लेटर में लिखे, एक स्पेशल करेक्टर भी लगा, इसलिए बोला जाता है ताकि कोई भी प्रोग्रामर इसको तोड़ ना पाए। अब इसमें आगे बात करते हैं, हमने पासवर्ड डाल दिया, पासवर्ड ओके। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ भी टाइप नहीं कर सकते, बट एरिया को हम कॉपी कर सकते हैं, कॉपी करके किसी और शीट पे ले जाके पेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगला जो ऑप्शन आता है, हम चाहते हैं कि कोई भी पर्सन इसको कॉपी भी ना कर सके। हम चाहते हैं कि कोई भी मेरे data को कॉपी ना कर सके। अब जो कॉपी पेस्ट हमने आपको बताया, एक कॉपी पेस्ट Excel का पार्ट नहीं है, ये जो है वो आपका Windows का पार्ट है, माने कॉपी जो है वो Excel का नहीं है, Windows का है, इसलिए Excel किसी भी तरीके से कॉपी रिमूव नहीं कर सकता। बट सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक हम data सिलेक्ट नहीं करेंगे कॉपी करने से फायदा ही क्या है। तो data सिलेक्ट करना इंपॉर्टेंट है कि data अगर हम सिलेक्ट करेंगे तभी हम कॉपी कर पाएंगे। तो यहां पे हम क्या करते हैं, शीट पे आते हैं और यहां पे जाते हैं, अनप्रोटेक्ट पहले मैंने किया और यहां हमने प्रोटेक्ट किया, पासवर्ड डाला। पासवर्ड डालते समय आप देखिए यहाँ पे क्या है, मैं पासवर्ड यहाँ नहीं डाल रहा हूं, मैं यहाँ पे डायरेक्ट कर देता हूँ। ये देखिए, select lock cell and select unlock cell, select lock cell and select unlock cell. अब लॉक सेल और अनलॉक सेल क्या होता है इसके बारे में बात जानेंगे। तो देखिए है क्या, ये है आपका allow user of this worksheet to. ये जितने भी चेक बॉक्स आपको दिख रहे हैं, जिस चेक बॉक्स पर आप क्लिक करेंगे, आफ्टर that मतलब प्रोटेक्शन के बाद ये आपका वो फीचर्स एक्टिव हो जाएगा। जैसे कि मैंने फॉर्मेट सेल पे क्लिक कर दिया तो प्रोटेक्ट करने के बाद फॉर्मेटिंग हम कर सकते हैं। हमने इसी तरह से अगर फॉर्मेट रो कर दिया या शॉर्टिंग कर दी, पिवट टेबल कर दी, तो ये सारा एप्लीकेबल होगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पे select lock cell and select unlock cell है। लॉक सेल और लॉक सेल क्या होता है अभी हम इसमें आगे बढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल हम जानते हैं कि ये जो है ये सिलेक्शन एरिया को सिलेक्ट करने के लिए दिया गया है। तो मैं यहां से इसको अनचेक कर देता हूं दोनों, फिर यहां पे पासवर्ड डालता हूं, ओके, पासवर्ड कंफर्म किया। अब मैं कहीं भी क्लिक नहीं कर सकता। जाहिर सी बात है, जब कहीं क्लिक ही नहीं कर पाओगे, एरिया सिलेक्ट ही नहीं कर पाओगे, तो फिर कॉपी से फायदा क्या है? कोई फायदा है कॉपी का? कोई फायदा नहीं है सर। तो कॉपी का हमारा कोई फायदा नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे मैं चाहता हूं एक सिलेक्टेड एरिया को प्रोटेक्शन से बाहर रखना। मैं चाहता हूं जो एक कलर्ड एरिया आप देख रहे हैं, इस कलर्ड एरिया पे प्रोटेक्शन अप्लाई ही ना हो।
अब यहां पे आपको जानना होगा लॉक सेल और अनलॉक सेल क्या होता है। किसी भी सेल के ऊपर राइट क्लिक करें, प्रोटेक्शन में जाए, प्रोटेक्ट सेल पे जाने के बाद यहां प्रोटेक्शन, यहां दिख रहा है लॉक्ड। अगर लॉक्ड पे क्लिक है it means ये लॉक्ड है, मतलब इसकी प्रॉपर्टी लॉक्ड है, इसकी प्रॉपर्टी लॉक्ड है। अगर मैंने इसको अनचेक कर दिया तो अनलॉक्ड है। तो मैं क्या कर रहा हूं, इस कलर एरिया को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल में हमने इसकी प्रॉपर्टी को अनचेक कर दिया, मतलब कि इस कलर एरिया को अनलॉक कर दिया। तो क्या फायदा है इसका, क्योंकि जब हम इसको प्रोटेक्ट करते हैं तो प्रोटेक्ट के अंदर में आप यहां देखिए क्या लिखा हुआ है, protect worksheet and content of lock cell. मतलब जिसकी प्रॉपर्टी, जिसकी फॉर्मेट सेल के प्रोटेक्शन में जो लॉक पे क्लिक है उसी पे पासवर्ड अप्लाई होगा। मतलब जिसकी प्रॉपर्टी लॉक है वही प्रोटेक्शन के अंदर आएगा, जिसकी प्रॉपर्टी अनलॉक्ड है वो प्रोटेक्शन के बाहर होगा। तो इसके लिए क्या करें, तो हमने इसकी जो लॉक हटा दिया। अब मैं इसको ओके कर देता हूं। तो ये पूरा लॉक प्रॉपर्टी लॉक है, इसलिए इसके पास अप्लाई हुआ। इसकी प्रॉपर्टी हमने अनलॉक कर दी थी तो ये पासवर्ड एप्लीकेबल नहीं हुआ। अब मैं इस पे किसी भी तरह की टाइपिंग कर सकता हूं। समझ गए?
यस.
कोई डाउट इसमें सर? अब कमलदीप जी कोई डाउट इसमें?
नो सर।
No.
नहीं नहीं।
चलिए अब इसमें बात आता है, इसको हम उल्टा करते हैं, रिवर्स करते हैं। रिवर्स इन the sense मैं एक और शीट ऐड करता हूं। यहाँ शीट ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पे कलर दे दिया रेड। अब मैं चाहता हूं कि ये रेड एरिया जो है ये सिर्फ यही एरिया प्रोटेक्ट रहे, इसी पे पासवर्ड अप्लाई है। रेस्ट ऑफ रेड एरिया हम किसी भी तरह की टाइपिंग कर सके। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए भी कुछ नहीं करना है, हमें इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक, फॉर्मेट सेल, और फॉर्मेट सेल में हम क्या करेंगे, इस लॉक लगाया सही है, देखिए पूरे सीट को सिलेक्ट कर देते हैं, ओ और A1 और ए को दोनों को सिलेक्ट कर लिया, फिर right click, format cell, lock को अनचेक कर दिया। अभी हमने क्या किया, लॉक को अनचेक कर दिया, पूरा शीट हमारा अनलॉक हो गया। फिर इस पर्टिकुलर एरिया को हम राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल और वापस लॉक कर देंगे। तो अभी क्या है, एंटायर शीट जो है उसकी प्रॉपर्टी अनलॉक्ड है, बट सिर्फ इस एरिया जो कलर्ड एरिया है उस पर हमारा प्रॉपर्टी लॉक्ड है। ओके,
Yes.
अब मैं इस पे पासवर्ड डालूंगा तो क्या होगा कि यहां पे मैं टाइप कर सकता हूं और यहां टाइप नहीं कर सकता। लेकिन इसका बेनिफिट क्या है, क्या बेनिफिट है इसका, तो चलिए इसकी बेनिफिट समझते हैं। मैं एक छोटा सा data बनाता हूं। नेम, हमने यहाँ पे लिखा अमाउंट, सॉरी क्वांटिटी, अमाउंट, इसके बाद हम यहाँ पे देते हैं नहीं अमाउंट नहीं, एमआरपी करता हूँ, एमआरपी, यहाँ पे amount, commission, GST, total, date, time. तो इसमें क्या है कि अमाउंट जो है quantity multiply by MRP, commission क्या है इसका 10% या मान लीजिए 2% कर, और जीएसटी जो है वो है इसका 18%, और फिर टोटल इन सबको टोटल कर देते हैं और यहाँ पे डेट एंड टाइम। तो अभी क्या, अब जब एंट्री हमें क्या करना होता है तो क्या करना होता है, यहाँ पे मान लीजिए मैंने पूजा लिखा, क्वांटिटी हमने 20 लिखा, एमआरपी हमने मान लीजिए 60 लिखा, और 60 लिखते ही बाकी सब अपने आप आ जाता है। तो मुझे फिर वापस जाके यहाँ पे डेट एंड टाइम लिखना होता है। तो हम चाहते हैं कि जैसे यहाँ पे हम एंट्री करके टैब प्रेस करें, कर्सर सीधे जंप करके यहाँ पे आ जाए। मतलब ये ऑटोमेटिक जब कैलकुलेट हो रहा है तो इसको सिलेक्ट करने की जरूरत ही नहीं, ना सिलेक्ट कर पाएंगे तो इसमें डिलीट भी नहीं कर पाएंगे और यहाँ पे हम इसकी फॉर्मूले को भी नहीं देख पाएंगे। तो हम इसी मेथड को अपनाएंगे जो मेथड यहाँ है। हमने क्या किया, पूरे के पूरे सीट को सिलेक्ट करके फॉर्मेट सेल पे गए और यहाँ से लॉक हटा दिया। मतलब अब टाइप करने पे कहीं भी टाइप कर सकते हैं पासवर्ड लगाने के बाद। फिर हमने क्या किया कि जो हमारा ए है, कर्सर है, उसमें फॉर्मेट सेल पे गए और यहाँ लॉक पे हमने क्लिक कर दिया। मतलब अब जो है ये चार कॉलम जो है वो लॉक्ड है, बाकी हमारा सारा अनलॉक्ड है। फिर इस पे मैंने यहाँ पे हमने यहाँ पे क्या किया, हमने यहाँ पे प्रोटेक्ट किया, बट प्रोटेक्ट करते समय एक छोटा सा चेंजिंग करेंगे। जो सिलेक्शन की जो अलाउंस है, जो लॉक सेल को सिलेक्ट करता है उसको अनचेक करें। ऐसा करने से क्या होगा कि जो लॉक सेल है, लॉक सेल कौन कौन से है, DEFG column, इस पर कर्सर जाएगा ही नहीं, हम क्लिक नहीं कर पाएंगे। देखिए अब यहाँ क्लिक दे, क्लिक नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे आप कर्सर लेके जाते डायरेक्ट जंप करेगा। मतलब कि यहाँ पे अगर हम कुछ टाइप, मान लीजिए हमने यहाँ पे एक data देते हैं, हम यहाँ पे देते हैं इंदिरा, यहाँ पे 70 60, तो जैसे टैब प्रेस किया सीधे कर्सर यहाँ चला गया, राइट, क्लियर है।
Yeah.
चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं। तो इसका बेनिफिट क्या होता है, इसके लिए हम इसको फॉर्म वगैरह भी इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे मान लीजिए कि हमने यहाँ पे दे दिया नेम, ठीक है, नेम में यहाँ देते हैं हम सिटी और यहाँ दे देते हैं अमाउंट, ठीक है। तो कंट्रोल प्रेस करके हम इसको सिलेक्ट करते हैं और फिर राइट, इसको एक बार कलर कर देता हूँ, हाँ, राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे जाते हैं और इसकी लॉक को हटा देते हैं ताकि इसमें हम कुछ भी लिख सकते हैं पासवर्ड डालने के बाद। और फिर यहाँ से हम सिलेक्ट लॉक सेल को अनचेक कर देते हैं, पासवर्ड डाल के ओके करते हैं। अब जहां भी होगा यहाँ से डायरेक्ट कर्सर यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, तो बीच में नहीं होगा। ऐसे नाम दे दिया हमने पूजा, तो एंटर प्रेस करते हैं, कर्सर यहाँ आएगा, यहाँ एंटर प्रेस करेंगे तो कर्सर यहाँ आएगा, ठीक है।
Yeah.
कोई डाउट सर इसमें?
No.
चलिए आगे बढ़े।
जी।
अब हम बात करते हैं कि एक ही सेल पे दो डिफरेंट डिफरेंट पासवर्ड कैसे डालें। तो जब मान लीजिए मेरे पास एक मिस्टर ए है और एक मिस्टर बी है, तो मैं मिस्टर ए के लिए अलग पासवर्ड और मिस्टर बी के लिए अलग पासवर्ड चाहता हूं, वो ज्यादा डिफरेंट पासवर्ड, और बाकी रेस्ट ऑफ एरिया के लिए एक तीसरा पासवर्ड। एक data है उस पर मिस्टर ए काम करते हैं, मिस्टर बी काम करते हैं। मैं चाहता हूं मिस्टर ए मिस्टर बी के फाइल पे काम ना कर सके, मिस्टर बी मिस्टर ए के फाइल पे काम ना कर सके।
हम्म।
ठीक है, तो कैसे होगा? तो इसके लिए हमें जाना होगा रिव्यू के अंदर में अलाउ एडिट रेंज, न्यू पे क्लिक कीजिए और यहां पे आइए, सबसे पहले अपना एरिया सिलेक्ट करिए। वहां पे हमें रेंज ए रेंज 1 है, इसको चेंज करके अपना खुद का नाम भी दे सकते हैं, जैसे मैंने ए दे दिया और यहाँ पे पासवर्ड डाला, पासवर्ड को कंफर्म किया एंड ओके। तो वापस न्यू में गए, अब यहाँ मी बी है, मिस्टर बी पे आते हैं और मिस्टर बी पे मिस्टर बी का एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं और मिस्टर बी के लिए एक डिफरेंट पासवर्ड यहाँ डालते हैं, पासवर्ड को कंफर्म करते हैं एंड अप्लाई एंड ओके। फिर हम यहाँ पे राइट क्लिक करके प्रोटेक्ट शीट करके पासवर्ड डाल देते हैं। अब क्या होगा, यहाँ पे किसी तरह की चेंजिंग नहीं कर सकते, बट जैसे यहाँ पे करेंगे मुझसे पूछेगा पासवर्ड, मैं यहाँ पासवर्ड दूंगा तो ये इस पे वर्क करेगा, ठीक है, बट इस पे जैसे ही काम करने जाऊंगा पासवर्ड पूछेगा। तो पासवर्ड डालने के बाद मैं काम कब तक कर सकते हैं? जब तक कि हमारी फाइल रीओपन नहीं होती है। जैसे ही फाइल रीओपन होगी ये आपसे अगेन पासवर्ड पूछेगा, चाहे मिस्टर ए ने फाइल को सेव किया हो चाहे नहीं किया हो। ठीक है,
जी।
डाउट इसमें?
नहीं।
अब यहां पे होता है कि हम किसी भी सीट को सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं, राइट। मैं चाहता हूं मैं सीट भी कोई डिलीट ना कर सकूं, तो यहां प्रोटेक्ट वर्कबुक आपको दिख रहा होगा। प्रोटेक्ट वर्कबुक में आप अगर यहाँ पे पासवर्ड डाल के ओके कीजिए तो क्या होगा, आप किसी भी सीट के ऊपर किसी भी तरह का पासवर्ड आप नहीं डाल सकते। सॉरी, माफ कीजिएगा, ना कोई सीट को डिलीट कर सकते हैं, ना कोई सीट इंसर्ट कर सकते हैं, रिनेम कर सकते हैं, बट हाँ फाइल ओपन कर सकते हैं, सीट के अंदर काम कर सकते हैं।
वर्कबुक डिलीट कर सकते हैं?
सीट जैसे स्ट्रक्चर को हमने लॉक कर दिया है, बट फाइल अभी भी ओपन होगी। आप चाहते हो फाइल भी ओपन ना हो तो यहां पे आइए, सेव करते समय नई फाइल है आपकी तो सेव करते समय आप यहां टूल्स नीचे दिखेगा आपको, टूल्स के अंदर जनरल ऑप्शन। अभी जनरल ऑप्शन में password open and password to modify डाल सकते हैं। ठीक है,
जी।
क्लियर है?
हाँ जी।
लेकिन ये तो फाइल चेंज करते ही सेव एज होगा ना सर। मैं चाहता हूं कि फाइल को सेव एज भी ना करना पड़े। क्यों? क्योंकि अगर फाइल को हमने सेव एज किया तो क्या होगा, इससे जो data लिंक था वो हट जाएगा, एक नई फाइल बन जाएगी, ठीक ना। तो फाइल को बिना सेव एज किए आप इन्फो में जाइए और यहां प्रोटेक्ट में इनक्रिप्ट विद पासवर्ड दिखा था, इनक्रिप्ट विद पासवर्ड।
हाँ जी।
तो इनक्रिप्ट विद पासवर्ड करेंगे तो क्या होगा, इसमें आप पासवर्ड डालेंगे तो सिर्फ वो फाइल की ओपन पासवर्ड देगा, मतलब फाइल की ओपनिंग पासवर्ड होगी मॉडिफाई वाले में, तो बिना पासवर्ड की फाइल आपकी ओपन नहीं होगी। अब आप लोगों के पास कोई सवाल है, कुछ क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हैं, कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं।